मैं सारे भारतीय जनता पार्टी के नेताओं से अब हनुमान चालीसा गवाऊँगा। उन्हें हनुमान चालीसा गाना चाहिए। उनकी भाषा में थोड़े संयम आएगा, उनकी भाषा में थोड़ी मर्यादा आएगी, उनके हृदय के अंदर थोड़ी शांति आएगी। वो बहुत विचलित हैं, वो वो फर्जी हिंदू हैं वो लोग सारे। उनको हनुमान चालीसा नहीं आता, उनको भगवत गीता नहीं आती, उनको कुछ नहीं आता, केवल गाली गलौज आता है। तो सबको हनुमान चालीसा पढ़ना चाहिए, आप लोगों को भी हनुमान चालीसा पढ़ना चाहिए, अच्छी बात है, सबको सुबह उठ के पढ़ना चाहिए, शांति मिलती है, हनुमान जी का आशीर्वाद भी मिलता है।
अरविंद जी अरविंद जी संबित पात्रा ने एक ट्वीट किया है वीडियो अमानतुल्लाह खान का बता रहे हैं कि शरिया लागू करने की बात कर रहे हैं गुनहगार को अल्लाह सजा दे तो
तो वो उनको केवल एक ही बताया बचा है, hindu मुस्लिम, hindu मुस्लिम, hindu मुस्लिम, shaheen bagh, शाहीन। मैं कहता हूं मैं स्कूल बनवाऊंगा, मैं 21वीं सदी का भारत बनाना चाहता हूं। मैं ऐसा भारत बनाना चाहता हूं जिसके अंदर सबको रोजगार मिले, जिसके अंदर इंडस्ट्री हो, जिसके अंदर बड़े बड़े हाईवे बने, जिसके अंदर ट्रेन्स चले, जिसके अंदर सैटेलाइट्स हो, जिसके अंदर साइंस एंड टेक्नोलॉजी हो, रिसर्च हो, अस्पताल हो, स्कूल हो, कॉलेज हो, यूनिवर्सिटी हो। इससे देश आगे बढ़ेगा। ये लोग देश को 200 साल पीछे ले जाएंगे।
अरविंद जी, इस तरह के आरोप जो लग रहे हैं, इससे क्या लग रहा है, इससे आपको नुकसान हो रहा है, aam aadmi party को नुकसान हो रहा है?
जनता देख रही है, आप लोग तो घूम रहे हो। ये जितने आरोप प्रत्यारोप चल रहे हैं ये आपके कैमरा में चल रहे हैं, आपके टीवी स्क्रीन के ऊपर चल रहे हैं। मीडिया को मजा आ रहा है इसके अंदर, टीआरपी मिलती है, जनता के बीच में नहीं है ये।
सर आप
मैंने कई बार एग्जाम्पल दिया है भारतीय जनता पार्टी के भी लोगों के सामने, जब आप लोग सड़क पे जाते हो, कैमरे लगाते हो, उनके सामने माइक लगाते हो, माइक में पूछते हो, तो सारे लोग कहते हैं जी वैसे तो मैं BJP को हूं लेकिन दूंगा इस बार केजरीवाल को। क्यों? क्योंकि उसने हमारे स्कूल अच्छे कर दिए, अस्पताल अच्छे। जनता को अंत पंत में क्या चाहिए, जनता को क्या लेना देना इस गंदी राजनीति से। एक टीवी चैनल, उसका नाम लेना सही नहीं है, वो दो दिन से चला रहा है, दिल्ली पुलिस ने कहा वो शूटर aam aadmi party का, दिल्ली पुलिस ने कहा वो शूटर aam aadmi party का, दो दिन से लगातार चलाया जा रहा है वो। फिर उसने सोचा कि देखें जरा जनता पे कितना असर पड़ा, तो कल शाम को उन्होंने अपना रिपोर्टर भेजा सड़क पे कि जी आपने हमारा चैनल देखा, हमने वो दिखाया था, उसका क्या। बोले जी ये सब राजनीति है, हमें तो क्या, हम तो केजरीवाल को वोट देंगे, हमें तो स्कूल चाहिए, अस्पताल चाहिए, बिजली चाहिए, पानी चाहिए।
Sir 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 2015 में जो दिल्ली का दिल्ली BJP का कैंपेन था, that was led by Narendra Modi.
सर अभी से कुछ देर पहले पीएफ
इस बार amit shah पूरा पूरी लीड किए पूरा कैंपेन को, BJP का जो कैंपेन था, दोनों में कोई क्वालिटेटिव डिफरेंस आपको दिखा है?
amit shah जी से मैं निवेदन करूंगा कि आएं और बहस करें और जनता के सवालों के जवाब दें। मैं बहस करने को तैयार हूं, मैं shaheen bagh पे भी बहस करने को तैयार हूं, मैं हर मुद्दे के ऊपर बहस करने को तैयार हूं।
राजनीति
अरविंद जी,
स्कूल पे बहस हो, अस्पताल पे बहस हो, shaheen bagh पे बहस हो, बिजली पे बहस हो, पानी पे बहस हो, देश की तरक्की कैसे होगी इसके ऊपर बहस हो, अपने रोजगार, अपने युवाओं को रोजगार कैसे मिलेगा इसके ऊपर बहस हो।
अरविंद
आए और चर्चा करें इसके ऊपर। आप लोग भी अपना थोड़ा सा, सब लोग, आप लोग हनुमान चालीसा पढ़िए, आप लोगों का भी थोड़ा सा, आप लोग ज्यादा पोलराइज हो जाते हैं उनकी बातें सुन के।
अरविंद जी, पिछली बार अरविंद जी 2015 में आपने सर्वे जारी किया था aam aadmi party ने 2015 के चुनाव में, इस बार कोई सर्वे
अरविंद जी अभी कुछ देर पहले ईडी ने एक ईडी ने sanjay singh को कहा है कि वो पीएफआई के जो दिल्ली प्रेसिडेंट है उनके साथ
इस
नहीं है क्या आदमी
जुड़े
बार सर्वे जनता बताएगी, इस बार सर्वे जनता बताएगी।
सर्वे? हाँ।
अरविंद जी ईडी ने कहा है कि sanjay singh के।
केजरीवाल साहब, ईडी ने जो अभी आरोप लगाया उसमें sanjay singh के सीधा
के संबंध पीएफआई के दिल्ली।
गिरफ्तार करो sanjay singh को। ईडी ने कहा क्यों है? ईडी गिरफ्तार क्यों नहीं करती? ईडी भारतीय जनता पार्टी का गठबंधन का पार्टनर है क्या? ईडी गिरफ्तार क्यों नहीं करती? ईडी का काम लीक करना है कि ईडी का काम गिरफ्तार करना है और देश की सुरक्षा करनी है? ईडी राजनीति कर रही है और amit shah ईडी से राजनीति करा रहे हैं। गिरफ्तार करो sanjay singh को और 20 साल के लिए जेल भेजो। दो दिन पहले मैंने कहा था कि भारतीय जनता पार्टी अपना सीएम कैंडिडेट ऐलान करे ताकि दोनों पार्टियों के सीएम कैंडिडेट के बीच में, जनता के बीच में बहस हो सके, जनता उनसे सीधे सवाल जवाब कर सके। जनता को ये डर लग रहा है कि कहीं BJP को वोट दे दिया और उन्होंने संबित पात्रा को सीएम बन, सीएम बना दिया तो बड़ी मुश्किल हो जाएगी। तो उन्होंने अपना सीएम कैंडिडेट डिक्लेयर नहीं किया। इससे साफ जाहिर है कि उनकी पार्टी में दिल्ली का सीएम बनने लायक कोई आदमी नहीं है। भारतीय जनता पार्टी खुद भी मानती है कि उनके पास दिल्ली का सीएम बनने लायक कोई नहीं है। कल फिर मैंने कहा था कि amit shah जी कह रहे हैं कि मेरे को वोट दे दो, मैं दिल्ली का सीएम डिसाइड करूंगा। तो amit shah जी आ जाएं बहस करने के लिए और सारे मुद्दों पे मैं बहस करने के लिए तैयार हूं। उनको वो shaheen bagh, shaheen bagh, shaheen bagh कर रहे हैं, मैं shaheen bagh के ऊपर भी चर्चा करने के लिए तैयार हूं उनके साथ। लेकिन amit shah जी ने भी बहस करने से मना कर दिया। वो भी बहस करने को तैयार नहीं है, वो भी जनता के बीच में आने के लिए तैयार नहीं है, जनता के प्रश्नों के जवाब देने के लिए वो तैयार नहीं है, जो एक बहुत ही दुखद बात है। और गीता में भी लिखा है कि मैदान छोड़ के नहीं भागना चाहिए। एक सच्चा hindu जो होता है वो बहादुर होता है, वो मैदान छोड़ के इस तरह से भागता नहीं है। तो ये शोभा नहीं देता amit shah जी को कि वो इस तरह से मैदान छोड़ के भाग रहे हैं, जनता के भी प्रश्नों के जवाब नहीं देना चाहते, दूसरी पार्टियों के साथ बहस नहीं करना चाहते। ये जनतंत्र के लिए अच्छा नहीं है। आज चुनाव का आखिरी दिन है, चुनाव प्रचार का आखिरी दिन है और आज मैं दिल्ली की जनता से कहना चाहता हूं, सबसे पहले तो दिल्ली की जनता को मैं बधाई देना चाहता हूं बहुत बहुत कि आप लोगों ने देश की राजनीति बदल के रख दी है। पांच साल पहले आप लोगों ने सबकी उम्मीदों के परे, किसी को उम्मीद नहीं थी कि एक छोटी सी aam aadmi party चुनाव जीतेगी। आपने सत्तर में से सड़सठ सीट देके देश के अंदर ईमानदार राजनीति कायम की थी। इस बार देश की राजनीति को बदलने का समय आ गया है। एक नई किस्म की राजनीति देश में इस्टेब्लिश करने का समय आ गया है और उस राजनीति का नाम है काम की राजनीति। आज तक इस देश में सत्तर साल में किसी भी राज्य में या केंद्र में काम के ऊपर किसी सरकार ने वोट नहीं मांगा। किसी सरकार ने यह नहीं कहा कि हमने स्कूल बना दिए इसलिए वोट दो, अस्पताल बना दिए इसलिए वोट दो। पहली बार aam aadmi party जनता के बीच में जा रही है कि हमने काम किए इसलिए वोट दो। तो दिल्ली की जनता मन बना चुकी है कि इस बार काम के ऊपर वोट देगी, जिसका जवाब दूसरी पार्टियों के पास नहीं है। तो पहली चीज तो मैं दिल्ली की जनता से अपील करना चाहता हूं कि जैसे पिछली बार आपने जम के हमें वोट दिया था, सत्तर में से सड़सठ सीट दी थी, इस बार भी आप अपने वोट की ताकत हमें दीजिए, ज्यादा से ज्यादा ताकत दीजिए, ताकि अगले पांच साल हम उसी तरह से काम कर सकें जैसे पिछले पांच साल में किए थे। आप हमारे कामों से बहुत खुश हैं, इसकी हमें बहुत प्रसन्नता, इसी से हमें एनर्जी मिलती है। अगले पांच साल भी हम तभी काम कर पाएंगे जब आप अपने वोट की ताकत हमें देंगे, वो ज़्यादा से ज़्यादा ताकत हमें दीजिए। दूसरी पार्टियों के पास चूंकि कोई मुद्दा नहीं बचा, उनके पास कुछ भी नहीं था, इसीलिए वो उनको दिल्ली की जनता ने एमसीडी की जिम्मेदारी दी थी। नगर निगम के अंदर वो कुछ नहीं कर पाए। दिल्ली को पंद्रह साल में उन्होंने कूड़ा कूड़ा कर दिया। दिल्ली की जनता ने उनको पुलिस की जिम्मेदारी दी थी। दिल्ली के अंदर आज अपराध बढ़ता जा रहा है। तो जब उनके पास अप कुछ भी नहीं बचा अपना अच्छा काम गिनाने को, तो उन्होंने हमारे कामों के ऊपर आरोप लगाने चालू किए। एक झूठा स्कूलों का वीडियो निकाला, वो आप लोगों ने, मीडिया को मैं बधाई देना चाहता हूं, आपने जा जाके उनके फर्जी वीडियो का पर्दाफाश कर दिया। उन्होंने एक फर्जी मोहल्ला क्लिनिक का वीडियो निकाला, वो भी पर्दाफाश कर दिया। तो वो हमारे कामों के ऊपर भी कोई नुक्स नहीं निकाल पाए। तो फिर उन्होंने अपने सारे धुरंधर दिल्ली के अंदर उतार दिए। उन्होंने 200 एमपी उतार दिए, उससे काम नहीं चला। उन्होंने 10 मुख्यमंत्री बुलाए, 70 मंत्री उतारे, मेरे जैसे एक छोटे से आदमी को हराने के लिए। लेकिन मेरे में ताकत नहीं है। वो ताकत दिल्ली के लिए जो काम किए गए, उस कामों की ताकत के सामने वो खड़े नहीं हो पाए, इतने बड़े बड़े धुरंधर भी खड़े नहीं हो पाए। तो आज दिल्ली के अंदर एक नई किसी, ये चुनाव जो है ये एक मायने में पूरे देश के लिए एक ऐतिहासिक चुनाव होगा। aam aadmi party की इस चुनाव में जो जीत होगी वो इस देश के अंदर एक नई राजनीति कायम करेगी, चुनाव काम की राजनीति, जिससे पूरे देश के अंदर ये बात फैलेगी कि अगर अब आपको वोट चाहिए तो आपको स्कूल बनवाने पड़ेंगे, अब आपको वोट चाहिए तो आपको अस्पताल बनवाने पड़ेंगे। इस काम की राजनीति को हराने के लिए इनको ये चिंता है कि अगर ये काम की राजनीति फैल गई और पूरे देश के अंदर लोगों ने कहा कि हम तो काम को वोट देंगे, तो इनकी जो बरसों से congress और भारतीय जनता पार्टी की जो धर्म और जात की राजनीति चल रही थी वो फेल हो जाएगी। गुजरात के मुख्यमंत्री ने अपने लिए 190 करोड़ रुपए का हवाई जहाज खरीदा।
हमने दिल्ली की जनता के लिए काम किए, दिल्ली की जनता के लिए अपने लिए हवाई जहाज ना खरीद के दिल्ली की जनता को उसका फायदा पहुंचाया। तो अब अगर काम की राजनीति फैलती है तो ये अपने लिए इस तरह की सुविधाएं नहीं कर पाएंगे, अपने लिए हवाई जहाज नहीं खरीद, खरीद कर, कर पाएंगे। फिर इनको सारा पैसा जनता के लिए इस्तेमाल करना पड़ेगा, जनता के लिए स्कूल बनाने पड़ेंगे, जनता के लिए अस्पताल बनाने पड़ेंगे। तो ये जो ट्रेडिशनल राजनीति चल रही है, ऐशो आराम की राजनीति, सत्ता से पैसा, पैसे से सत्ता की राजनीति, भ्रष्टाचार की राजनीति, धर्म और जात की राजनीति, ये सारी राजनीति खत्म होंगी जब इस देश के अंदर काम की राजनीति फैलेगी। और इसी से जब स्कूल बनेंगे, अस्पताल बनेंगे, तभी 21वीं सदी के भारत का निर्माण होगा। 21वीं सदी के भारत का निर्माण हिंदू मुसलमान करने से नहीं होगा, भ्रष्टाचार करने से नहीं होगा। तो मैं दिल्ली की जनता से फिर से अपील करना चाहता हूं कि आप अपने वोट की ताकत ज्यादा से ज्यादा हमें दीजिए ताकि आने वाले समय में हम लोग और काम कर सकें। कोई अगर प्रश्न है आपके तो बताइए।
Sir, you're talking about the politics of work so much, and you say that this, uh, the results of this election will be historic. But ha- how difficult has it been for the Aam Aadmi Party to keep the narrative on work alone? And do you feel that there is a threat of polarization? Because even today we are getting to hear about Shaheen Bagh, and even today the ED has said that one of your members is linked to PFI.
वो जैसा मैंने बताया कि पहले अपने काम नहीं गिना पाए कि उन्होंने एमसीडी में क्या काम किए, उन्होंने पुलिस में क्या काम किए, फिर हमारे कामों के अंदर गलती नहीं निकाल पाए, फिर वो सारी पार्टियां लेके आए, JDU, LJP, RJD, Akali Dal, BSP, BJP, Congress, देश की सारी पार्टियां उठा के ले आए, लेकिन वो काम की राजनीति को नहीं हरा पाए। उसके बाद उन्होंने 200 एमपी उतारे, लेकिन वो काम की राजनीति को नहीं हरा पाए। उसके बाद उन्होंने 10 मुख्यमंत्री उतारे, लेकिन वो दिल्ली की जनता को नहीं हरा पाए। दिल्ली की जनता ने सारे मुख्यमंत्री वापस भेज दिए, बोले जी दिल्ली बहुत अच्छी चल रही है, आप अपना राज्य जाके संभालो। उसके बाद वो सारे केंद्रीय मंत्री उठा के ले आए, वो भी नहीं चला। अब इन्होंने परसों दिल्ली पुलिस आगे कर दी, दिल्ली पुलिस ने कुछ तस्वीरें सामने की, वो भी नहीं चला। अभी तो आप देखो, अभी तो 24 घंटे बचे हैं, अभी तो ईडी भी सामने आएगा सब। मैंने तो कल ही कहा था भाई जो गुनाहगार है उसको पकड़ के जेल में डालो, और अगर aam aadmi party का है तो उसको डबल सजा दो, 10 साल की सजा बनती हो 20 साल की सजा दो। देश की सुरक्षा के साथ राजनीति मत करो, देश की सुरक्षा के साथ खिलवाड़ मत करो, देश की सुरक्षा के साथ गंदगी मत करो। प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं देश की सुरक्षा के साथ, उन्होंने सारी एजेंसीज को केवल और केवल पॉलिटिकल टूल बना लिया है अपना। अगर किसी कोई किसी पार्टी का भी हो, चाहे BJP का हो, चाहे aam aadmi party का हो, चाहे congress का हो, किसी ने अगर किस गड़बड़ की है, पकड़ के उसको जेल में डालो, उसको सख्त से सख्त सजा दो। ये 24 घंटे पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस क्या, किस चीज की प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं लोग? दिल्ली पुलिस प्रेस कॉन्फ्रेंस करती है, ईडी स्टोरी लीक करती है, ये क्या है? अभी तो पता नहीं कितनी पिक्चरें निकल के आएंगी और कितने वीडियो निकल के आएंगे।
सर 2015 सर 2015
अरविंद जी, एक सवाल है, क्या आपको भी हनुमान
चालीसा गानी पड़ती है या आप गीता के उपदेश को यहाँ पे रेफर करते हैं, क्या वजह है इसकी?
वजह यह है कि।